Hello guys, Sci Seekers के एक और नए लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। गाइस, केमिस्ट्री के लास्ट लेक्चर में मैंने आपको टाइप्स ऑफ रिएक्शन में दो तरीके की रिएक्शन बता दी थी, कॉम्बिनेशन रिएक्शन और डीकम्पोजिशन रिएक्शन। जो अपना तीसरा टाइप का रिएक्शन है वो है displacement रिएक्शन। इस रिएक्शन में क्या होता है कि कोई एक एलिमेंट या एक कंपाउंड जब रिएक्ट करते हैं तो जो सब्सटेंस बनता है वो एक दूसरे के म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ एटम से बनता है। मतलब कि जैसे मान लो मेरे पास एक एलिमेंट है ए, ए जो है एक एलिमेंट है, बी सी एक कंपाउंड है। जब ए और बी सी रिएक्ट कर रहे हैं तो ए बी प्लस सी बना ले रहे हैं। क्या कर रहा है, ए एक एलिमेंट है, बी सी एक कंपाउंड है, ये एलिमेंट इस कंपाउंड के पास गया और बी को बोला मेरे साथ आ जाओ, बी को अपने साथ ले लिया और सी को ढकेल दिया बाहर, बोला निकल बाहर निकल, इसको बी से बाहर निकाल दिया। अब इसको जस्टिफाई करते हुए एक एग्जाम्पल है, C U S O four plus Z N gives Z N S O four plus C U. तो सी यू एस ओ फोर जो है ये जिंक के साथ रिएक्ट कर रहा है। जिंक क्या है, एक एलिमेंट है, ये एक कंपाउंड है। ये एलिमेंट जब इसके पास गया तो इसने क्या किया, सी यू को बाहर निकाल दिया रिएक्शन से, बोला कि भाग, इसको बाहर फेंक दिया और खुद एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करके अपना कंपाउंड बना लिया Z N S O four और कॉपर को बाहर कर दिया। इसी को displacement रिएक्शन बोलते हैं। देखो जिंक ने क्या किया, सी यू को डिस्प्लेस कर दिया, इस ए ने क्या किया, सी को डिस्प्लेस, डिस्प्लेस कर दिया बी सी से। कौन किसको डिस्प्लेस करेगा इसको जानने के लिए अपने पास एक्टिविटी सीरीज होती है और ये एक्टिविटी सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको रट डालिएगा, मैंने ट्रिक दी है। तो इस एक्टिविटी सीरीज को आप याद रखेंगे तो आपके ट्वेल्थ तक काम आएगी है, ठीक है। तो कौन किसको डिस्प्लेस करेगा, देखो इस एक्टिविटी सीरीज में अभी मैं याद करने की ट्रिक बताऊंगा। अब इस एक्टिविटी सीरीज में जो भी ऊपर है एलिमेंट, जैसे लिथियम, पोटेशियम, बेरियम, ये सारे ऊपर वाले हैं, ऐसे नीचे आते जाओगे ये सारे एक लाइन में है। तो जो ऊपर वाला है वो नीचे वाले को हटा देता है, ऊपर वाले के नीचे वाला कोई भी रहेगा तो उसको हटा देगा। क्यों हटा देता है, जो इस एक्टिविटी सीरीज़ में ऊपर हैं उनकी रिएक्टिविटी बहुत ज़्यादा है और जैसे जैसे हम इस सीरीज़ में नीचे जाते रहते हैं तो एलिमेंट की रिएक्टिविटी कम होती जाती है, तो वो कम रिएक्टिव हो जाते हैं और ऊपर वाले ज़्यादा रिएक्टिव रहते हैं। इस वजह से वो किसी भी रिएक्शन में नीचे वाले को डिस्प्लेस कर देते हैं। जैसे इस सी यू एस ओ फोर और जिंक वाले एग्जाम्पल में आप देखेंगे तो जिंक है अपना जो, वो सी यू से ऊपर आ रहा है। देखो इसमें देखो जो जिंक है, जिंक यहाँ है और सी यू कहाँ है, सी यू ये है, नीचे है, इसके नीचे है, ये सारे एलिमेंट्स एक ही लाइन में है। तो जिंक ऊपर है सी यू से, इस वजह से जिंक जो है सी यू को डिस्प्लेस कर दे रहा है। तो समझे जो ऊपर होगा रिएक्टिविटी सीरीज में या एक्टिविटी सीरीज में, वो नीचे वाले को डिस्प्लेस कर देता है। तो ये वाली एक्टिविटी सीरीज आप याद कर लीजिएगा, इसकी मैं ट्रिक बताया हूँ। देखो ये लिथियम है, पोटेशियम है, बेरियम है, strontium, calcium, sodium, magnesium, aluminium, manganese, ये सारे एलिमेंट है, ठीक है। इनको याद करने की ट्रिक है, लेकर बारह सरदार का नाम मांगे अली महान, जानकर फेंके सीडी कोई नीचे, सुनो प्यार है, क्यों आई आज हांगकांग ब्रिटनी पटाई और किलो भर, ये गोल्ड का सिंबल है, ए यू गोल्ड का सिंबल है, किलो भर सोना लाई फ्री में, ये फ्लोरीन है। जो फ्लोरीन है ये सबसे लीस्ट रिएक्टिव है और जो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है वो है लिथियम।
तो लिथियम के नीचे जितने भी एलिमेंट हैं, लिथियम इन सबको डिस्प्लेस कर सकता है। अब पोटेशियम पे आएंगे तो पोटेशियम अपने नीचे वाले को डिस्प्लेस कर सकता है, लेकिन ये पोटेशियम इस लिथियम को नहीं कर सकता है। तो नीचे वाला ऊपर वाले को डिस्प्लेस नहीं कर सकता है, बट ऊपर वाला नीचे वाले को डिस्प्लेस कर सकता है। गाइज तो इस ट्रिक का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और गाइज ये ट्रिक मैंने नहीं बनाई है, ये मेरे सर ने बताई थी मुझे, और लगभग यही ट्रिक सारे टीचर पढ़ाते हैं। तो जब मैं पढ़ता था तब सर ने ये वाली ट्रिक मुझे बताई थी। तो इस ट्रिक को याद कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और एक दो बार आप देखेंगे तो याद हो जाएगी। और ये सीरीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है रिएक्शन का पता करने के लिए। इस डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के मैंने कुछ एग्जाम्पल और लिए हुए हैं, मैं उनको एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे अपने पास एग्जाम्पल है C U S O four plus Z N, ये पीछे वाला एग्जाम्पल है। तो जेड एन जो है सी यू से ऊपर आता है एक्टिविटी सीरीज में, इस वजह से सी यू को डिस्प्लेस कर देता है और क्या बना लेता है Z N S O four plus C U. अगर मैं इसी का उल्टा करूं, जेड एन एस ओ फोर को सी यू के साथ रिएक्ट कराऊं तो सी यू जो है एक्टिविटी सीरीज में जेड एन के नीचे आएगा, इस वजह से ऊपर वाले को डिस्प्लेस नहीं कर पाता है, तो यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं होगी। उसी तरीके से Z N S two S O four देखा जाए तो जेड एन जो है ऊपर आता है हाइड्रोजन से, इस वजह से हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देता है और खुद रिएक्ट कर लेता है कि इसके साथ एस ओ फोर के साथ, और बना लेता है Z N S O four plus H two. उसी तरीके से C U S O four plus iron, iron जो है कॉपर के ऊपर है तो आयरन कॉपर को क्या बोलते हैं, डिस्प्लेस कर देता है रिएक्शन से, F E S O four plus copper बना लिया। अगर मैं इसी का उल्टा करूं, एफ ई एस ओ फोर को कॉपर के साथ रिएक्ट कराऊं तो कॉपर जो है एक्टिविटी सीरीज में नीचे है आयरन से, इस वजह से कॉपर जो है ऊपर वाले को डिस्प्लेस नहीं कर पाता है। जो एक्टिविटी सीरीज में ऊपर रहते हैं वो नीचे वाले को डिस्प्लेस करते हैं, इस वजह से यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं होगी। उसी तरीके से देखो ये A G N O three plus aluminium, तो क्या कर रहा है ये ए जी को डिस्प्लेस कर दे रहा है। इस वाले एग्जाम्पल में सोडियम और वाटर है, तो सोडियम क्या कर रहा है, वाटर में से हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर दे रहा है, क्योंकि हाइड्रोजन जो है सोडियम के नीचे आता है। ये कुछ एग्जाम्पल और हैं, A G plus H C L कोई रिएक्शन नहीं देता है, प्लेटिनम प्लस एच सी एल कोई रिएक्शन नहीं देता है, C U plus H C L कोई रिएक्शन नहीं देता। तो ये सारे एग्जाम्पल जो मैंने बताया डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन थे। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन एक लाइन में बोला जाए तो एक्टिविटी सीरीज में जो ऊपर होते हैं वो अपने नीचे वाले को डिस्प्लेस कर देते हैं। और रियल लाइफ में भी आपने देखा होगा कि जो बड़े ओहदे पर होते हैं वो छोटे वालों को दबा के रखते हैं, वही हाल है यहाँ भी। तो जो एक्टिविटी सीरीज में एलिमेंट ऊपर है वो नीचे वाले को डिस्प्लेस कर देते हैं, जबकि नीचे वाले ऊपर वालों को डिस्प्लेस नहीं कर पाते हैं। ठीक है, अगला रिएक्शन है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें दो आयनिक कंपाउंड किसी solution में रिएक्ट करते हैं और क्या बना लेते हैं, कोई दूसरा कंपाउंड बना लेते हैं। किस तरीके से, एटम्स का एक्सचेंज करके या ग्रुप ऑफ एटम्स का एक्सचेंज करके। तो देखो इसमें तो ऐसे समझ में नहीं आएगा। देखो सबसे पहले तो आयनिक कंपाउंड जानना आपको ज़रूरी है। तो आयनिक कंपाउंड क्या होते हैं, जो प्लस और माइनस केटायन और एनायंस के मिलने से बनते हैं। अब आयनिक कंपाउंड के एग्जांपल जैसे क्या हो गया, अपना एन ए सी एल हो गया, ये आयनिक कंपाउंड है। ए जी एन ओ थ्री भी अपना आयनिक है, इसको तोड़ोगे तो एन ओ थ्री अलग हो जाएगा, ए जी अलग हो जाएगा, ए जी पे प्लस चार्ज, एन ओ थ्री पे minus charge. Formation of product वाले में मैंने आपको प्रोडक्ट और रिएक्शन लिखना बताया था। अगर रिएक्शन लिखने में या प्रोडक्ट बनाने में कोई दिक्कत होती है तो उस वाले वीडियो को आप जाकर देख लीजिएगा। तो इसमें क्या होता है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में कोई दो आयनिक कंपाउंड होते हैं। जैसे मेरे पास एग्जाम्पल है, समझाने के लिए मैंने एक एग्जांपल लिया है, A B plus C D gives A D plus B C. तो ए बी और सी डी रिएक्ट कर रहे हैं, ए बी जब सी डी के साथ रिएक्ट कर रहा है तो सी डी में से सी को डिस्प्लेस कर दे रहा है, और ए बी जब रिएक्ट कर रहा है तो बी भी डिस्प्लेस हो जा रहा है सी डी की वजह से। तो ए डी जो है, ए बी जो है ए डी बना ले रहा है और सी डी जो है बी सी बना ले रहा है। ऐसे नहीं समझ में आएगा, एक एग्जाम्पल पर ले, ले चलता हूँ। जैसे जैसे अपने पास सोडियम क्लोराइड है, एन ए सी एल एक आयनिक कंपाउंड है, ए जी एन ओ थ्री भी एक आयनिक कंपाउंड है। अब ये दोनों रिएक्ट कर रहे हैं तो क्या बना ले रहा है, एन ए सी एल गया ए जी एन ओ थ्री के पास रिएक्ट किया, तो एन ए सी एल ने क्या किया, एन ओ थ्री को अलग कर दिया, ए जी को अलग कर दिया, और जो ए जी है अपना सी एल के साथ रिएक्ट कर लेगा क्योंकि सी एल पे माइनस चार्ज है और ए जी पे प्लस चार्ज है, तो ए जी सी एल बना लेगा और एन ए एन ओ थ्री बना लेगा। तो ये double displacement रिएक्शन होता है। Double displacement रिएक्शन की एक प्रॉपर्टी होती है कि लगभग जितने double displacement रिएक्शन होते हैं उनमें कुछ इनसॉल्युबल प्रोडक्ट बनता है, मतलब कि वो घुलेगा नहीं। किसी भी रिएक्शन में अगर कोई solution लेते हैं हम तो वो जो प्रोडक्ट बनता है वो घुलता नहीं है, वो इनसॉल्युबल प्रोडक्ट रहता है। और जो इनसॉल्युबल प्रोडक्ट रहता है उसको बोलते हैं प्रेसिपिटेट। और ऐसा रिएक्शन जिसमें इनसॉल्युबल प्रोडक्ट बने उसको प्रेसिपिटेशन रिएक्शन बोलते हैं। तो जितने double displacement रिएक्शन होते हैं लगभग सभी प्रेसिपिटेशन शो करते हैं, उनमें एक प्रेसिपिटेट बनता है जो कि इनसॉल्युबल होता है। तो देखो एन ए सी एल और ए जी एन ओ थ्री को हम जब रिएक्ट करा रहे थे तो अपने पास A G C L plus N N O three बन रहा था। तो ये जो ए जी सी एल है गाइज, ये प्रेसिपिटेट हो जाता है। प्रेसिपिटेट मतलब क्या होता है, किसी टेस्ट ट्यूब में आप रिएक्ट कराओगे तो रिएक्ट होने के बाद जब ये प्रोडक्ट बनेगा तो उस टेस्ट ट्यूब में नीचे सेटल डाउन हो जाएगा, नीचे जाके बैठ जाता है, नीचे बैठ जाता है, इस वजह से इसको एरो से नीचे की साइड में एरो दिखाते हैं। और ए जी सी एल किस तरीके, किस कलर का और ए जी सी एल किस कलर का प्रेसिपिटेट बनाता है, तो ए जी सी एल का जो प्रेसिपिटेट का कलर होता है वो वाइट प्रेसिपिटेट बनाता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है। दूसरे एग्जांपल पर ले चलूँ तो बी एस सी एल टू और एच टू एस ओ फोर को मैंने रिएक्ट कराया तो क्या बनाया, B S O four plus two H C L. तो बी एस ओ फोर क्या है, इनसॉल्युबल प्रोडक्ट है, ये नीचे बैठ जाएगा और ये भी वाइट कलर का पी पी टी होता है। अगला एग्जाम्पल है lead nitrate plus H two S O four. अब ये P B S O four plus H N O three बना ले रहा है। ये जो P B S O four है ये भी प्रेसिपिटेट बन रहा है, ये वाइट प्रेसिपिटेट है, तो ये सेटल डाउन हो जाएगा किसी भी टेस्ट ट्यूब में जिसमें हम रिएक्ट, रिएक्शन करवा रहे हैं। सी यू एस ओ फोर को हमने हाइड्रोजन सल्फाइड गैस के साथ रिएक्ट करा दिया तो हमारे पास प्रोडक्ट बना C U S plus H two S O four. ये जो सी यू एस है ये ब्लैक पी पी टी बनाता है। अभी तक मैंने जितने रिएक्शन बताए वो वाइट पी पी टी वाले थे, ये ब्लैक पी पी टी बना रहा है। तो ये एग्जांपल है सी यू एस का कलर कैसा होता है, या कोई रिएक्शन ऐसा सी यू एस ओ फोर और हाइड्रोजन सल्फाइड को रिएक्ट कराते हैं तो जो प्रेसिपिटेट बनता है उसका कलर कैसा बनता है, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है। या जो प्रेसिपिटेट बना उसका फॉर्मूला पूछ सकता है। तो कॉपर सल्फाइड बनता है, ब्लैक कलर का प्रेसिपिटेट बनाता है। प्रेसिपिटेशन मैंने आपको एक्सप्लेन ही कर दिया कि क्या होता है। वही एक क्वेश्चन है आपकी टेक्स्ट बुक में कि what do you mean by precipitation reaction, explain by giving example. तो जो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन होता है, double displacement रिएक्शन की एक प्रॉपर्टी होती है प्रेसिपिटेशन रिएक्शन शो करने की। तो क्या होता है, ऐसा रिएक्शन जिसमें इनसॉल्युबल प्रोडक्ट बन जाए उसी को प्रेसिपिटेशन रिएक्शन बोलते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल double displacement रिएक्शन ही प्रेसिपिटेट बनाते हैं, बहुत सारे रिएक्शन है जो प्रेसिपिटेट बनाते हैं, लेकिन double displacement के मैक्सिमम रिएक्शन जो है प्रेसिपिटेट बनाते हैं। ठीक है, तो उसी को मैंने यहाँ पर लैंग्वेज के फॉर्म में लिखा है कि a reaction in which an insoluble product formed is called as precipitation reaction. और इसका एग्जाम्पल वही है जो पीछे मैंने दो एग्जाम्पल बताया, एन ए सी एल और ए जी एन ओ थ्री को रिएक्ट करा दिया तो ए जी सी एल बन जा रहा है, ए जी सी एल जो है अपना प्रेसिपिटेट है और एन एन ओ थ्री जो है सॉल्युबल प्रोडक्ट है, ये प्रेसिपिटेट नहीं रहता है। B S C L two plus H two S O four, B S O four बना लेता है, ये प्रेसिपिटेट है, ठीक है। अगला एग्जांपल है, in the refining of silver, silver the recovery of silver from the silver nitrate solution involves displacement by copper metal, write down the reaction involve. ये क्वेश्चन कह रहा है कि जब हम रिफाइनिंग करते हैं किसकी, सिल्वर की, क्या होता है कि हम मेटल्स, देखो मेटल्स तो ऐसे मिलते नहीं हैं, मेटल्स हमको ओर से मिलते हैं। जब हम कभी ज़मीन की खुदाई वगैरह करते हैं तो उसमें से आयरन के ओर मिल जाते हैं, एल्युमिनियम के, इस टाइप से हमको ओर मिलता है। तो क्या होता है वो प्योर फॉर्म में नहीं होता है। प्योर करने के लिए उसमें अलग अलग रिएक्शन, अलग अलग प्रोसेस करवाते हैं उसके साथ, तो हमको प्योर फॉर्म मिलता है। तो वही बोल रहा है कि जब हम सिल्वर का, जब हमको सिल्वर मिलता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्योर करने के लिए जब सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन में करवाते हैं उसका रिएक्शन, तो displacement होता है कॉपर मेटल का, उसी का रिएक्शन पूछ रहा है। तो देखो ये सिल-, सिल्वर नाइट्रेट है और कॉपर जो हमको मिला उसको प्योर करने के लिए हम सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्ट करवाते हैं तो हमको क्या मिलता है, सी यू एन ओ थ्री का whole twice plus twice A G. ये क्वेश्चन आपकी टेक्स्ट बुक में है, इस वजह से इंपॉर्टेंट है और इसी वजह से मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, डिस्कस किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a shiny brown coloured element X on heating in air becomes black in colour, name the element X and the black coloured compound formed. ये क्वेश्चन बोल रहा है कि किसी शाइनी ब्राउन कलर्ड एलिमेंट है, उसका नाम एक्स है, ठीक है, उसको अगर हम हीट करें एयर में तो वो ब्लैक हो जाता है। उस एलिमेंट का नाम बताओ और जो ब्लैक कलर का कंपाउंड बन रहा है उसका नाम बताओ। तो देखो शाइनी ब्लैक कलर्ड किसकी प्रॉपर्टी होती है, अगर कॉपर को देखोगे तो shiny black coloured property show करता है, मतलब वो चमकता हुआ काला काला चमकता हुआ दिखता है, ठीक है। अगर इसको हम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराएं, वही बोल रहा है कि ऑन हीटिंग इन एयर, तो जब हम इसको ऑक्सीजन के साथ हीट करवाते हैं तो इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है, वो जो शाइनी नेचर होता है वो हट जाता है और वो ब्लैक कलर्ड हो जाता है। तो देखो कॉपर को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराया तो कॉपर का ऑक्साइड बन गया, ये ब्लैक कलर का होता है। और शाइनी ब्लैक कि, किसका कलर होता है, कॉपर का होता है अपने। तो यही क्वेश्चन है, एक्स जो है अपना वो कॉपर है और जो ब्लैक कलर बन रहा है, प्रोडक्ट बन रहा है, वो कॉपर ऑक्साइड है। ये अपने फर्स्ट चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, oxidation reduction रिएक्शन। अब oxidation क्या होता है, नाम से जैसे पता चल रहा है oxidation मतलब कि ऑक्सीजन से रिलेटेड कुछ बातें कर रहा है। तो जब हम किसी एलिमेंट में ऑक्सीजन ऐड कर दें या किसी कंपाउंड में ऑक्सीजन ऐड कर दें या उसमें से हाइड्रोजन रिमूव कर दें, ऐसे रिएक्शन को oxidation बोलते हैं। एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और removal of hydrogen is called as oxidation reaction. अब देखो ऑक्सीजन जो होता है इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है। इलेक्ट्रोनेगेटिव मतलब इस पर निगेटिव चार्ज होता है, और मैंने बताया है आपको ऑक्सीजन पे कितनी वैलेंसी होती है, माइनस टू। हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी होती है, प्लस वन। वैसे तो ये प्लस वन माइनस वन दोनों शो करता है, लेकिन एक रिएक्शन के कंडीशन पर डिपेंड करता है कि किसके साथ ये कंपाउंड बना रहा है। तो वैसे जनरली हाइड्रोजन की प्लस वन होती है। तो हाइड्रोजन जो है अपना इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है, ऑक्सीजन जो है अपना इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। इसी के अकॉर्डिंग हम ये भी बोल सकते हैं, जैसे एडिशन ऑफ ऑक्सीजन बोल रहा है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कैसा है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो हम ये भी बोल सकते हैं कि एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट और removal of electropositive element, hydrogen कैसा है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, तो हम ये भी बोल सकते हैं कि रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट। यही किसकी डिफिनीशन हो गई, oxidation की। अब इसके कुछ एग्जाम्पल हैं।
कार्बन के साथ हम ऑक्सीजन का रिएक्शन करवा रहे हैं तो हमको मिल रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हैं? कार्बन के साथ। कार्बन में क्या ऐड हो रहा है? ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, बन रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन क्या हो जा रहा है? इसका oxidation हो जा रहा है। कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ रहा है, इस वजह से कार्बन का oxidation हो जा रहा है। सल्फर के साथ ऑक्सीजन जुड़ रहा है तो सल्फर का oxidation हो जा रहा है। मैग्नीशियम के साथ ऑक्सीजन जुड़ रहा है तो मैग्नीशियम का oxidation हो जा रहा है। गाइस जो अपना नेक्स्ट एग्जांपल है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये रस्टिंग का एग्जांपल है। रस्टिंग में आगे आपको बताऊं तो रस्टिंग में क्या होता है, अगर हम आयरन रॉड को कहीं बाहर एटमॉस्फेयर में खुले में रख दें तो क्या होता है कि जो वहाँ पर एटमॉस्फेयर है उसमें वाटर के कुछ वेपर्स भी होते हैं और ऑक्सीजन भी अपने एटमॉस्फेयर में। तो आयरन क्या करता है, ऑक्सीजन के साथ और वाटर वेपर के साथ, वाटर वेपर मॉइस्चर का काम करते हैं, उन दोनों के साथ रिएक्ट करके रस्ट बना लेता है, रस्टिंग हो जाती है आयरन की। और उस जो रस्ट बनता है उसका फॉर्मूला होता है two F E two O three dot X H two O. अब एक्स एच टू ओ क्या है, ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बोलते हैं। एक्स एच टू ओ को वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बोलते हैं। अभी तक मैंने ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में आपको बताया कि oxidation क्या होता है, कि अगर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो जाए तो उसको oxidation बोलते हैं, और डिफिनीशन के हिसाब से रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन भी oxidation होता है। तो रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन के हिसाब से हम देखें तो एक एच टू एस गैस अपने पास, मैंने इसको बी आर टू गैस से रिएक्ट करा दिया तो प्रोडक्ट बन गया two H B R plus sulphur. तो ये एच टू एस में से इस बी आर टू ने क्या किया, एच टू एस में से खुद हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कर लिया, टू एच बी आर बना लिया और सल्फर को बाहर कर दिया। एच टू एस में से क्या हुआ, जो सल्फर था उसके साथ हाइड्रोजन था तो हाइड्रोजन को रिमूव कर दिया बी आर टू ने, तो ये जो अपना सल्फर है इसका oxidation हो गया, इसका क्या हो गया, oxidation हो गया। अगला जो एग्जांपल है अपना, इसमें क्या है, एच सी एल और M N O two gives M N C L two plus two H two O plus C L two. तो एम एन ओ टू ने क्या किया, एच सी एल में से हाइड्रोजन को रिमूव कर दिया, खुद जाकर रिएक्ट कर लिया, तो हाइड्रोजन का रिमूवल हो जा रहा है, इस वजह से ये भी oxidation है, ये रिएक्शन भी oxidation रिएक्शन है। गाइज oxidation हो गया, अब रिडक्शन को समझते हैं। तो ये उसी का उल्टा है, उसमें हम ऑक्सीजन को ऐड कर रहे थे, इसमें हम हाइड्रोजन को ऐड कर दें और ऑक्सीजन को निकाल दें। मतलब डिफिनीशन में है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो oxidation में क्या हो रहा था, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। इसमें क्या हो रहा है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, उसी का उल्टा है। तो देखो एक एग्जांपल है, कॉपर का ऑक्साइड है सी यू ओ प्लस हाइड्रोजन। इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, ये हाइड्रोजन जा रहा है सी यू के साथ रिएक्ट करने, तो सी यू ओ में से ऑक्सीजन को रिमूव कर दे रहा है। देखो सी यू अलग हो जा रहा है और इस ऑक्सीजन के साथ खुद वाटर बना ले रहा है, तो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो जा रहा है इसमें से, इस वजह से इसका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। वहीं पर अगर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होता है तो oxidation होता है। अब reduction of iron third oxide with carbon monoxide, ये एक एग्जांपल और है। F E two O three को कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ हम रिएक्ट करा दे रहे हैं, तो कार्बन मोनोऑक्साइड क्या कर रहा है, इस F E two O three में से ऑक्सीजन को रिमूव कर दे रहा है। देखो आयरन अलग हो गया और खुद जाकर इस ऑक्सीजन के साथ सी ओ टू बना ले रहा है। तो आयरन के साथ ऑक्सीजन था और उस ऑक्सीजन को क्या किया इस सी ओ ने, यहाँ से रिमूव करवा दिया रिएक्ट होने के बाद, तो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो जा रहा है, इस वजह से आयरन का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो जा रहा है। अगला एग्जांपल है एम एन ओ टू और एल्युमिनियम को रिएक्ट करवा रहे हैं, तो एल्युमिनियम क्या कर रहा है, इस एम एन ओ टू में से ऑक्सीजन को रिमूव करवा दे रहा है, M N plus two L two O three बना ले रहा है, तो इसमें से ऑक्सीजन रिमूव हो गया, इस वजह से इसको क्या बोलेंगे, रिडक्शन बोलेंगे।
अब oxidation क्या होता है, रिडक्शन क्या होता है, आपको समझ में आ गया होगा। और मैंने देखो बीच में टर्म बोला कि ये इससे करवा दे रहा है, उसमें से निकलवा दे रहा है, मतलब ये चीज़ें जिसकी वजह से हो जा रहा है oxidation या रिडक्शन, उसी को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या रिड्यूसिंग एजेंट बोलते हैं। अब सबसे पहले ऑक्सीडाइजिंग एजेंट समझते हैं। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होते हैं जो ऑक्सीजन को ऐड करवा दें या उसमें से हाइड्रोजन को रिमूव करवा दें, ठीक है। और रिड्यूसिंग एजेंट क्या होते हैं, जो उसमें से हाइड्रोजन को ऐड करवा दें या ऑक्सीजन को रिमूव करवा दें। तो देखो उसी का एग्जांपल लिखा मैंने, कार्बन और ऑक्सीजन का रिएक्शन करवा रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है। तो कार्बन में ऑक्सीजन ऐड हो जा रहा है, तो ऑक्सीजन ऐड कौन करवा रहा है, ऑक्सीजन खुद ऐड हो रहा है जाकर, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन हो गया, ऑक्सीजन हो गया। एच टू एस में हम सी एल टू को रिएक्ट करवा रहे हैं तो ट्वाइस एच सी एल और सल्फर बन जा रहा है। तो एच टू एस में से हाइड्रोजन को कौन रिमूव करा रहा है, डिफिनीशन के हिसाब से क्या था, oxidation की डिफिनीशन क्या थी, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन और एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। तो एच टू एस में से हाइड्रोजन को कौन, अ, रिमूव करवा रहा है, सी एल टू करवा रहा है। तो यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन हो गया, सी एल टू हो गया। अब रिड्यूसिंग एजेंट समझते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड था और मैंने उसको कार्बन के साथ रिएक्ट करवाया तो मैग्नीशियम प्लस कार्बन मोनोऑक्साइड बन गया। तो जो मैग्नीशियम ऑक्साइड था इसमें से ऑक्सीजन को कौन रिमूव करवा रहा है, कार्बन रिमूव करवा रहा है। तो कार्बन जो है ये रिड्यूसिंग एजेंट हो गया। सी एल टू और एच टू एस को मैं रिएक्ट करवाता हूँ तो twice H C L plus sulphur बन जा रहा है। तो यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट एच टू एस है। कैसे, रिडक्शन की डिफिनीशन जब मैंने बोली थी तो उसमें मैंने बताया कि जब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हो जाए या रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो जाए तो क्लोरीन के साथ हाइड्रोजन का एडिशन कौन करवा रहा है, एच टू एस करवा रहा है। तो यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट कौन हो जाएगा, एच टू एस हो जाएगा। हमने oxidation पढ़ लिया, रिडक्शन पढ़ लिया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट। फिर हम देखते हैं कि oxidation और रिडक्शन में रिलेशन क्या होता है। उस रिलेशन को बताने के लिए एक रिएक्शन होती है, रेडॉक्स रिएक्शन। तो रेडॉक्स रिएक्शन कुछ नहीं होती है, ऐसा रिएक्शन जिसमें oxidation reduction साथ साथ हो रहे हो, ठीक है। ऐसे रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, रेडॉक्स रिएक्शन बोलते हैं। जैसे कि एग्जांपल है कॉपर का ऑक्साइड और इसको हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं तो कॉपर बन रहा है और वाटर बन रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है, मैंने बोला कि रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन और एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, इसको oxidation बोलते हैं, या removal of oxygen addition of hydrogen, इसको रिडक्शन बोलते हैं। तो, तो इस कॉपर ऑक्साइड को जब हम हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं तो इसमें से देखो यहाँ पर कॉपर है, यहाँ पर कॉपर ऑक्साइड है, तो कॉपर में से ऑक्सीजन निकल गया तभी तो यहाँ पर कॉपर है केवल। तो इस कॉपर ऑक्साइड में से ऑक्सीजन रिमूव हो जा रहा है। अब ऑक्सीजन रिमूव हो रहा है तो क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा। और इस हाइड्रोजन के साथ देखो यहाँ पर ऑक्सीजन ऐड हो जा रहा है, तो ये क्या हो गया, जब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होता है तो उसको oxidation बोलते हैं, तो ये इसका oxidation हो गया। अब कौन क्या करवा रहा है इसको समझ लेते हैं। कॉपर ऑक्साइड जो है ये क्या दे रहा है, ऑक्सीजन दे रहा है ना, किसको, हाइड्रोजन को, तभी तो यहाँ पर एच टू ओ बन रहा है। तो कॉपर ऑक्साइड जो है हाइड्रोजन को ऑक्सीजन दे रहा है, तो कॉपर ऑक्साइड क्या हो गया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया, क्योंकि ये देखो इसका oxidation करवा दे रहा है। हाइड्रोजन जो है ये रिड्यूसिंग एजेंट है। रिड्यूसिंग एजेंट कैसे है, इस हाइड्रोजन से जब ये रिएक्ट कर रहा है कॉपर ऑक्साइड तो इसमें से ऑक्सीजन निकल जा रहा है, तो इसका रिडक्शन हो जा रहा है, तो रिड्यूसिंग एजेंट कौन हो गया, हाइड्रोजन हो गया। तो तुम यहाँ पर नोटिस करोगे जिसका रिडक्शन हो रहा है, देखो कॉपर ऑक्साइड का रिडक्शन हो रहा है, कॉपर बन जा रहा है, तो जिसका रिडक्शन हो रहा है वही क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और जिसका oxidation हो रहा है वो रिड्यूसिंग एजेंट है। समझ में आया? देखो ये कॉपर ऑक्साइड है, इसका रिडक्शन हो रहा है, लेकिन ये कॉपर ऑक्साइड हाइड्रोजन को ऑक्सीजन दे दे रहा है, तो इसका क्या करवा दे रहा है, oxidation करवा दे रहा है। तो खुद तो रिड्यूस हो रहा है लेकिन दूसरे को ऑक्सीडाइज कर दे रहा है, खुद तो रिड्यूस हो रहा है और दूसरे को ऑक्सीडाइज कर दे रहा है, इसको ऑक्सीजन देकर इसको ऑक्सीडाइज कर दे रहा है। तो यही है, जिसका रिडक्शन हो रहा है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और जिसका oxidation हो रहा है वो रिड्यूसिंग एजेंट है। अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन है। Name the substance oxidise, substance reduce, oxidising agent, reducing agent in the following reaction. इसमें से आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन से, रिड्यूसिंग एजेंट कौन से हैं, किसका oxidation हो रहा है, किसका रिडक्शन हो रहा है, यही बताना है। तो देखो three M N O two plus aluminium gives three M N plus twice A L two O three. अब इस रिएक्शन में क्या हो रहा है कि एम एन ओ टू को हम एल्युमिनियम के साथ रिएक्ट करा रहे हैं तो एम एन बन रहा है और एल टू ओ थ्री बन रहा है। इस रिएक्शन में देखोगे तो जो अपनी oxidation और reduction की डिफिनीशन है उसके हिसाब से देखोगे तो एल्युमिनियम के साथ तो ऑक्सीजन यहाँ पर जुड़ जा रहा है, ठीक है, और इस एम एन ओ टू से ऑक्सीजन निकल जा रहा है। तो ऑक्सीड-, oxidation किसका हुआ, एल्युमिनियम के साथ ऑक्सीजन जुड़ रहा है तो oxidation हुआ एल्युमिनियम का। रिडक्शन किसका हुआ, एम एन ओ टू में से ऑक्सीजन चला जा रहा है तो reduction M N O two का हो रहा है। अब मैंने बोला कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट कौन से होते हैं जो ये काम करवाते हैं, तो एम एन ओ टू में से रिडक्शन, तो एम एन ओ टू में से ऑक्सीजन कौन रिमूव करवा रहा है, एल्युमिनियम करवा रहा है। तो एल्युमिनियम क्या हो गया अपना, रिड्यूसिंग एजेंट हो गया। अब एल्युमिनियम में ऑक्सीजन कौन ऐड करवा रहा है, एम एन ओ टू करवा रहा है, तो oxidising agent M N O two हो गया। दूसरा एग्जाम्पल है F E two O three plus three C O gives two F E plus three C O two. अब इसमें क्या हो रहा है, F E two O three और थ्री सी ओ है, यहाँ पर देखो सी ओ से सी ओ टू हो जा रहा है, तो F E two O three से F E two O three ने क्या किया, इसको एक ऑक्सीजन दे दिया और यहाँ पर सी ओ टू हो गया। तो oxidation किसका हो रहा है, सी ओ का oxidation हो रहा है। रिडक्शन किसका हो रहा है, F E two O three अपना ऑक्सीजन दे रहा है, तो reduction F E two O three का हो गया। अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट कौन कौन से हैं, तो ये जो F E two O three है इसमें से ऑक्सीजन कौन ले रहा है, सी ओ ले रहा है, सी ओ इसमें से ऑक्सीजन निकलवा दे रहा है, तो इसका रिडक्शन हो रहा है, तो रिड्यूसिंग एजेंट सी ओ हो गया, रिड्यूसिंग एजेंट सी ओ हो गया। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा हो गया, जो दूसरे को ऑक्सीजन दे दे रहा है, F E two O three इसको ऑक्सीजन दे के सी ओ टू बना दे रहा है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अपना F E two O three हो गया। अब oxidation में जुड़े हुए कुछ और टॉपिक्स हैं, इंपॉर्टेंट है, आपके बुक में भी हैं तो इंपॉर्टेंट है। तो अपनी लाइफ में भी कुछ oxidation हमको देखने को मिल जाती है। जैसे आप, मैंने बताया था कि आयरन को बाहर रख दो तो रस्टिंग हो जाती है, बहुत टाइम तक खाना रख दो तो सड़ जाता है, तो ये सब oxidation होते हैं। तो वही इसमें कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं। सबसे पहला कोरोजन। तो कोरोजन क्या होता है कि किसी मेटल का जो डिस्ट्रक्शन हो जाए या ख़राब होने लगे वो मेटल, किस वजह से, इन्वायरमेंट रखने की वजह से, ठीक है। पहले एग्जाम्पल इसमें कि आप जब कॉपर या ब्रास को कहीं बाहर रख देते हो एटमॉस्फेयर में खुले, तो वो क्या करता है, ऑक्सीजन और मॉइस्चर के साथ रिएक्ट करके उस पर कुछ ग्रीन ग्रीन कलर का कोटिंग दिखने लगता है। देखो कि कॉपर या ब्रास को कहीं बाहर रख दिया जाता है, मेटल्स हैं, तो उस पर ग्रीन कलर की कोटिंग दिखने लग जाती है।
और जब आप सिल्वर को कहीं रख देते हैं बाहर हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्ट करके, वो क्या करता है कि उसमें जो चमक होती है, देखो इसमें लिखा है टार्निशिंग, तो चमक होता है। टार्निशिंग मतलब क्या होता है, चमक। चमक जो है उसका कम हो जाता है सिल्वर का जब हम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्ट करवा देते हैं। कंडीशन क्या क्या है इस कोरोजन की, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन होनी चाहिए और मॉइस्चर की प्रेजेंस होनी चाहिए या वाटर वेपर की प्रेजेंस होनी चाहिए। दूसरा है रस्टिंग ऑफ आयरन, इसका रिएक्शन मैंने पीछे भी बताया। आयरन के साथ ऑक्सीजन और मॉइस्चर जब हम रिएक्ट करवा दे रहे हैं तो अपने पास रस्ट हो जा रहा है। इस रस्ट को हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड बोलते हैं, यही हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड है। अब इसकी भी कंडीशन है, इसको रस्टिंग करने के लिए ऑक्सीजन की प्रेजेंस हमें ज़रूरी है और वाटर या मॉइस्चर की प्रेजेंस ज़रूरी है। अच्छा, एक और मैं इंपॉर्टेंट चीज़ एक नोट बता दूँ कि अगर कोई मेटल है जितना इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर उसका ज़्यादा है उसमें रस्टिंग उतना ज़्यादा होगी। अब इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर और इलेक्ट्रोनेगेटिव नेचर मैं बताता हूँ। मैंने जो रिएक्टिविटी सीरीज़ बताई है, जो उसमें ऊपर मेटल्स होते हैं या एलिमेंट्स जो ऊपर हैं उसमें, वो सारे इलेक्ट्रोपॉजिटिव के होते हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं। आप जैसे जैसे नीचे आएंगे उस सीरीज में तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर घटता जाता है और नीचे जाते जाते वो लीस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव हो जाते हैं, लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव हो जाते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ है, जितना इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर ज़्यादा होगा उसमें रस्टिंग होने के चांस उतना ज़्यादा रहेगा। तो अपने एक्टिविटी सीरीज में जितने भी ऊपर ऊपर एलिमेंट है उनमें रस्टिंग होने के चांस ज़्यादा हैं, जो नीचे जैसे हम जाते जाएंगे उसमें रस्टिंग होने के चांस कम हो जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला जो इसका प्रिवेंशन है कि आयरन को हम प्रिवेंट कैसे करें रस्ट होने से, तो सबसे पहला जो है कि सरफेस कोटिंग कर दें। क्या करते हैं, हम पेंट कर देते हैं किसी भी आयरन की चीज़ को, उसमें ऑयल या ग्रीस लगा देते हैं तो हमारी रस्टिंग नहीं हो पाती। क्यों नहीं हो पाती है? फिर जो अपना आयरन है वो मॉइस्चर और ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं कर पाता है, उसके ऊपर पेंट लगा रहता है या ऑयल और ग्रीस लगी रहती है। ठीक है, दूसरा है कि गैल्वनाइजेशन ऑफ आयरन। अब गैल्वनाइजेशन क्या होता है कि जब किसी आयरन के ऊपर हम जिंक, जिंक की पॉलिशिंग कर दें, कोई आयरन की प्लेट है या आयरन की रॉड है, उसके ऊपर हम जिंक कोट कर दें, कोट मतलब कि उसके ऊपर हम जिंक की कोई परत चढ़ा दें, इसको गैल्वनाइजेशन बोलते हैं। ये इंपॉर्टेंट टर्म है गैल्वनाइजेशन। तो गैल्वनाइजेशन क्या होता है, जिंक की कोई परत हम चढ़ा दें आयरन के ऊपर। तीसरा हम एलॉइंग कर सकते हैं। एलॉय क्या होते हैं, मिक्सचर होते हैं बहुत सारे मेटल्स के। ठीक है, तो हम बहुत सारे मेटल्स का जो है मिक्सचर लगा दें किसी भी आयरन के ऊपर, तब भी वो अपना आयरन जो है रस्ट नहीं करेगा। निकल या क्रोमियम जो है, इनका जब हम किसी आयरन के ऊपर कर देते हैं कोटिंग, तो आयरन जो अपना रस्ट नहीं करता है। किसी भी आयरन रॉड को हम किसी और इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर वाले मेटल के साथ रिएक्ट करा दें। मैंने बोला कि जिसका इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर जितना ज़्यादा होगा वो उतना तेज़ रस्टिंग होगा। तो अगर हम किसी आयरन की रॉड लेते हैं, उसके ऊपर हम कोई और इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल या एलिमेंट उसके ऊपर हम चढ़ा देते हैं, तो क्या होगा, पहले जो ऑक्सीजन और मॉइस्चर है वो क्या करेगा, पहले उस मेटल को ऑक्सीडाइज करेगा, पहले उस मेटल का oxidation करेगा, तो उससे क्या है, अपना आयरन बच जाएगा। ऊपर वाला पहले oxidation होगा तो अपना आयरन जो है रस्ट होने से बच जाएगा। अपन लोगों ने oxidation का ऐसा एग्जांपल देखा होगा कि खाना हम रख देते हैं बाहर पे कहीं तो सड़ जाता है, या तुमने देखा होगा कि जब चिप्स का पैकेट लेते हो तो उसमें कुछ गैस भरी रहती है, तो ये गैस क्यों भरी जाती है, खाना क्यों सड़ जाता है, उसी को एक्सप्लेन करता हुआ अपना टॉपिक है रेंसिडिटी। तो रेंसिडिटी क्या होता है कि जो अपना ऑयल्स होता है या फैट्स होते हैं, हम जब खाना बनाते हैं तो उसमें ऑयल्स या फैट्स होते हैं ना, तो उनका oxidation हो जाए। जब oxidation हो जाता है तो वो थोड़ा सा स्मेल करने लग जाते हैं, टेस्ट भी गड़बड़ हो जाता है, तो इसी को रेंसिडिटी बोलते हैं, रेंसिड हो जाता है वो चीज़।
किसी खाने वाले प्रोडक्ट को रैंसिड होने से हम कैसे बचा सकते हैं? अगर हम खाना बनाते हैं तो रैंसिड ना हो, इसकी वजह से हम उसको फ्रिज में रख देते हैं। फ्रिज में रख देते हैं तो वहाँ पर वो रैंसिड नहीं होता है। या हम जो अपना देखो खाने वाला कोई पैकेट है या खाने वाला कोई पैकेट्स या कोई कंटेनर है, उसमें क्या करते हैं हम? नाइट्रोजन गैस डाल देते हैं। नाइट्रोजन गैस से क्या होता है? नाइट्रोजन गैस उसको रैंसिड होने से बचा लेती है। तुमने देखा होगा चिप्स का पैकेट या कोई भी आप खाने वाली चीज़ लेते हैं, उसमें कुछ गैस भरी रहती है, वो गैस नाइट्रोजन होती है, तो वो रैंसिड होने से बचा लेती है उस चीज़ को। अच्छा, रैंसिडिटी होती क्यों है? फूड प्रोडक्ट्स में जो ऑयल्स होते हैं उनके oxidation से जो होता है रैंसिड हो जाता है खाना। और oxidation हो जाता है किसका? ऑयल्स और फैट्स का। उस फूड कंपाउंड में जो भी ऑयल्स या फैट्स होते हैं उनका oxidation जब हो जाता है तो रैंसिड हो जाता है वो खाना। एक क्वेश्चन है कि गोल्ड और सिल्वर जो होता है अपना, वो कोराइड नहीं होते हैं किसमें? मॉइस्चर में। क्यों? तो जो अपना गोल्ड और सिल्वर है, जो अपनी एक्टिविटी सीरीज है, ये इसमें नीचे की साइड आते हैं, मतलब ये लीस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, बहुत कम इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर इनका बहुत कम है, इस वजह से इनमें कोरोजन नहीं होता है। एक क्वेश्चन है कि जब कॉपर सल्फेट solution में हम आयरन की नेल डालते हैं, आयरन की कुछ हम लोग कीलें डालते हैं, तो उसका कलर चेंज हो जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो देखो, सबसे पहले तो ये जानो, कॉपर सल्फेट का जो कॉपर सल्फेट solution का जो कलर होता है वो ब्लू कलर होता है। जब हम इसमें आयरन डाल देते हैं तो आयरन क्या करता है, सी यू एस ओ फोर में से सी यू को डिस्प्लेस कर देता है, उसको बाहर निकाल देता है और खुद रिएक्ट कर लेता है उसके सल्फेट के साथ। तो क्या बना लेता है, एफ ई एस ओ फोर। और एफ ई एस ओ फोर का कलर कैसा होता है? लाइट ग्रीन कलर होता है, और कॉपर जो है वो रेड कलर शो करता है। तो यही क्वेश्चन है कि कलर चेंज क्यों जा रहा है? तो कलर चेंज हो रहा है क्योंकि displacement रिएक्शन हो जा रही है और जो आयरन है सी यू एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करके एफ ई एस ओ फोर बना ले रहा है, इस वजह से कलर चेंज हो जा रहा है। सी यू एस ओ फोर का कलर ब्लू था और एफ ई एस ओ फोर का कलर जो होता है लाइट ग्रीन हो जाता है। तो आज अपना केमिस्ट्री का पहला chapter chemical reactions and equation यहाँ पर कंप्लीट होता है। इस वाले चैप्टर को मैंने बहुत ही ब्रीफ में एक्सप्लेन किया। अब केमिस्ट्री के जो भी लेक्चर्स डालूंगा मैं, आप एग्जाम बहुत पास आ गए हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि एकदम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको चीज़ें बताई जाएँ, जो एग्जाम में आए वही चीज़ें बताऊँ, मैं फालतू की चीज़ें ना बताऊँ, आपका टाइम बचाऊँ। और जितना जल्दी अपना कोर्स हो जाएगा, लास्ट में मेरे पास टाइम बचेगा तो मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाऊंगा, टर्म वन पे बेस्ड क्वेश्चन करवाऊंगा। एक तो ध्यान से पढ़ाई करो, मिलते हैं अगले वीडियो में।